नमस्ते दोस्तो वाचवाला दादा आपका स्वागत करता है इस वीडियो में हम देखेंगे दुनिया का सबसे लोगप्रिय वाच रोलेक्स कोस्मोग्राफ डेटोना जिसका रीटेल प्राइज है लगभग 9 लाग रुपए और मार्केट प्राइज है 18 से 22 लाग रुपए जी हाँ दोस्तो आपने सही सुना इसका मार्केट प्राइज रीटेल प्राइज से दो गुना ज़्यादा है वो इसलिए क्योंकि इस वाच की डिमांड इतनी है कि आपको ये रोलेक्स के शोरूम में मिलेगा ही नहीं आपको मेरी बात का यकिन नहीं होता है तो आप कुछ से ट्राय करके देखिए रोलेक्स के शोरूम में जाके बोलिए कि आपको ये वाच खरीदना है रोलेक्स कोस्मोग्राफ डेटोना पैंडा इसको लोग प्यार से पैंडा बोलते हैं लाक और डाइट का चलते तो देख लगबग 10 साल होगा तो आपको ये वाच मिलेगा नहीं वेटिंग लिस्ट की सच्चाई दूसरी बात है लेकिन एक बात पक्की है अगर आपका वेल एस्टैबलेश्ट रिलेशन्शिप नहीं है रोलेक्स बुटिक के साथ तो आपको ये वाच वो बेचेंगे नहीं वेल एस्टैबलेश्ट रिलेशन्शिप मतलब अगर आप प्रोलेक्स शोरूम के जो सेल्समन है उसको परसनली नहीं जानते हो या आपने अगर लास्ट एक या दो साल में साथ सत्तर लाख रुपे का माल उनसे खरीदा नहीं है तो आपको ये बेचेंगे नहीं तो इसके चलते ये नव लाक रुपए वाला स्टेनले स्टील वाच अठरा से बाइस लाक रुपए में मार्केट में बिखता है इस वाच की हिस्ट्री कुछ आजीब सी है इस वाच को ओरीजनली नासा के अपलो मिशन्स के लिए आज स्पेस वाच मनाया गया था लेकिन न पर रोलेक्स ने फिर सचा की इंसेट ऑफ सपेस वाच इसको रेस वाच बनाये जाया और अमेरिका के अपरीडा स्टेट में एक डेटों नाम की जगा है बीच है डेटों पीच तो उदर रेसिंग चलती है कार रेसिंग तो इस वाच को उधर उनने प्रमोट केया और आज तक ये वाच डेटोना और इसको स्पांसर करता है आज के तारीक में ये दुनिया का सबसे पॉपुलर और डिजाइड वाच है लेकिन एक जमाना ऐसा था जब इसको कोई लेने वाला नहीं था कोई पूछते नहीं थे इसको 1950 में जब इसको बनाया गया तब से 1988 तक ये एक मै मैकेनिकल वाइंडिंग वाला वाच था और इसकी डिमांड उतनी ज्यादा नहीं थे इस वाच का नसीब बदला 1988 में जब इसको मैनुवल से आटोमेटिक में कनवर्ट किया गया इसमें पहली बार जैनित एल प्रिमेरो का जो आटोमेटिक इंटिग्रेटेड क्रोनोग्रा इसको इसमें डाला गया और तबसे इसकी डिमांड बढ़ती चली गई यह 2000 के बाद इसमें इनाउस 4130 मोमेंट को डालने की शुरुआत की गई है और पेजल को स्टील से से सिरामिक में कनवर्ट किया गया है तो यह वाच आता है स्कूट डाउन प्रोनोग्राफ पुशर्स के साथ जो ओरीजनल इसका जो मोमेंट आटोमेटिक मोमेंट पहला आटोमेटिक मोमेंट 4030 जैनित का तो उसकी फ्रिक्वेंसी एक्ट्री 36,000 वाइब्रेशन पर आवर की उसको जरा सा रेड्यूस किया गया था ताकि इसमें वेरेंट टेर कम हो डेट फीचर को भी हटा दिया गया ताकि और रिजर्व बड़े और आज के तारिक में जो इन्हाउस पावर 130 मोमेंट है इसका पावर रिजर्व है 72 आवर्स 100 मेंटर वाटर एस्टन्स वाला यह वाच आता है सिरामिक बेजल के साथ जिसके उपर टेकिमेटर एंग्रेवड है जैसे कि आपने ओमेगा का स्पीड मास्टर देखा होगा जिसमें भी टेकिमेटर जो है वो टाइल के बाहर बेजल पे प्रिंटेट है तो यह भी उसी जब आप क्रोनोग्राफ चलाएंगे तो जो सेंटरल सेकेंड सेंड है वो वन एट अफ सेकेंड को मेजर करता है और जो सब डाइल से वो एलैप्स टाइम को दिखाता है जिसे कि आवर्स और मिनिट्स में तो यह आता है आइस्टर ब्रेसलेट और आइस्टर सेफटी क्लास्प के साथ इसमें जो माटेरियल यूज के आइस्टील का माटेरियल वो है 904L स्टील एकदम उन्दा कॉलिटी का स्टील है तो दोस्तो इस डाइल का साइज है 40 mm और यह आता है फाइयर्स वारंटी के साथ तो दोस्तो यह था रोलेक्स कोस्मोग्राफ टेटोना जिसको लोग प्यार से पैंडा भी बोलते है अगर यह वीडियो पसंद आया हो तो इसको ज़रूर लाइक कीजिए और अपने दोस्तो के वीडियो देखने है तो मेरे चनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए थैंक्स पर वाचिंग